नमस्कार दोस्तों पंजाब टूडे टीवी पर आपका स्वागत है पहले क्लिप में हम देखेंगे जब वैक्सिन के ऊपर डिबेट के दोरान बीजेपी परवक्ता और गोदी एंकर बीजेपी की वावाई करने में जूटे थे तो कैसे कॉंग्रेसी परवक्ता ने उनको वापिस जमीन पे लापटका मैं बीज में नहीं बोलना चाहरा था पर आपने चार मिनट बोल दिया आप मुझे भी चार मिनट चाहिए और और ये भी बता दूँ आपको अभी तक जितनी सरकारें आई सबी सरकारों ने मुफ्त टीका करन किया मुफ्त आप कोई नया काम नहीं कर रहे हैं हाँ ये जरूर है कि पहली बार हो रहा है कि अगर टीका भी लग रहा है तो उसमें प्रधान मंत्री जी की फोटो पहले दिखरे हैं कि बाई यह हैं यह हैं करके आप बचे हो यह नहीं रहेंगे तो यह जबरदस्थी किसी के मनस में बिठाया जारह है कि यह हैं करके यह ठीका आया और ठीका कहां बना कॉंग्रेश के द्वारा निर्मित प्रयोग सालाओं में ठीका बना है आप भूल जाएए आपने साथ साल में अगर एक नई प्रयोग साला बनाई हो आप बड़ी जोर सोर से कहते हैं कि रिसी केस से और कनप्रिया की रे लाइ आप विकास करिए वो विकास कारियों के नाम लेजे हमें खुशी होगी लेकिन रिजिकेस कणप्रियाग लेल रेलाइन एंटनी जी ने उसका सिला नियास किया यूप यूप टू की सरकार में उसके लिए बजट पारित हुआ काम चालू हुआ अब आपके समय में वो पूरा ह पर कलंख है इस क्लिप में देखिए कैसे मिला इन सब एंकर और हिजाब के खिलाफ बोलने वालों को मूँ तोड़ जवाब बोलिये, पुछे, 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 यही था क्या बे वजये अब इस चीच को इतना बड़ा कर दिया गया है, बेवजय इस विरुत को इतना बड़ा कर दिया गया है कि अब इसने अधे लिए घुजियेas देखे जे, rajniti है each BJPP किविस किम्हों के क्या है === प्रधान मंत्री के पास दो दो फेक्ट डिगरी हो ना उस देश के स्कूलों में मजभ़ की बात होगी इजुकेशन की नहीं होगी इसलिए हो रहा है देश को बाट रहे और कोई दूसरी बात है नहीं नहीं आपी उंका कोई लाजमी है उंका छोड़ देजिए मुझे कुछ का मौका दीजिए हम अहां भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम वो खतल भी करते तो चर्चा नहीं होती बारे वीडियो देख लीजिए गार प्लीज यह वीडियो देख लीजिए आपके वीडियो सुनीजिए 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 दोस्तों इस विशे पर अपने विचार कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं क्योंकि जो सविधान एक सीएम को पार्लियमेंट में भगवा पहनने की इजाज़त देता है वही सविधान हिजाब और दस्तार की भी इजाज़त देता है तरहले प्रातना कराई जाती थी सब को हाथ जोड़कर जब कि अव स्कूल में हिंदू, मुस्लिम, सिकिसाई भी नहीं पढ़ते थे और क्लासेश खतब होने के बाद एक सो क्रिशियन प्रेयर जो है पढ़ाया जाता था जब कि हमारा अलम का सुरा या हमारा कोई कल्मा कभी नहीं पढ़ाया और हमारी स्कूल डाइरी में भी क्रिशियन प्रेयर था, वो प्रातना थी, गाने थे, मतलब आव लोग जो फूजा करते हो सब थे, हमने कभी सवाल नहीं उठाया और इसे तो कई स्कूल्स कॉलेजिस होता है चाहा चुरुआत प्रातना से शुरू होती है और हर बच्चे पढ़ते हैं, हमने कभी सवाल नह करने की हो, तो हम अखिलेश यादव को कैसे भूल सकते हैं, अगले क्लिप में हम देखेंगे कैसे अखिलेश यादव ने उड़ाए बीजे पी और गोदी पत्रकारों के होश योगी जी के जो शब्द हैं वो बता रही हूं ताकि उस पर आप जबाब दें, वो कहते हैं कि SP के बगुंडा राज था, कब किस लड़की पर आसिड अटाइक, पर्फ के नाम पर भीशन दंगे होते थे, व्यापारी पलायन कर रहा था, पुलिस पर गोली मारी जा रही थ वो कहते हैं, पहले एक सब्दा में दो दंगे हुआ करते थे, हमने यूपी को सम्मान जनक स्थिती पर पहुंचाया है, ये बात तो ठीक है, क्योंकि दंगा करने वाले सब्दा में आ जाएंगे, तो दंगा कैसे होगा, कैसे दंगा होगा, और फिर, हमने आतंगवादियों अपने मुकत में क्यों बापिस ले लिए, क्या वो भी आतंगवादी हैं, आप बिलकुत ध्यान मत अकाईए, आप बात ये करिए कि कितने नौजमानों को रोजगार मिलने वाला है, कितनों के नौकरी मिली है, अब ये तो नहीं हो सकता कि हम अपना कोई पाइप लेके अंजना को बताया, कि नरेंदर मोधी को क्रिटिसाइज करना देश को क्रिटिसाइज करना नहीं है, और अंजना की बोलती बंद हो गई ये है भारत की सच्चाइक, एक संवेदन शीलता होती है, जो महामारी के दोर में गए हुए लोगों को दिखाते हुए हर कोई परहेस करता है, क्या उन सब की मर्यादा और खयाल नहीं रखा गया, वैसे साथ मैडम जब इस देश के परधान मंत्री या प्रेजिडेंट मर जाते हैं तो क्या उनकी जलती चिताओं को नहीं दिखा जाता है, नैशनल टीवी पर? और ये शानवा दूसेंट कहां से समझ लिए हैं? कि मोडी को अगर तनखीद करेंगे, किटिसाइस करेंगे तो देश को करना है आप ये कहना चाहरे हैं कि नरेंदर मोडी देश के सामने जर्रे के बराबर भी नहीं है नरेंदर मोडी की सरकार की गलतियों की वज़े से नरेंदर मोडी की सरकार जिम्मेदार है आज अगर लोग बच्चे यतीम हो चुके हैं, हमारी माएं अपने उलाद को खो चुकी हैं, हमारी बहने बेवा हो चुकी हैं, नरेंदर मोडी की सरकार है सेकेंड वेव आने वाली थी, सब एक्सपर्ट कह रहे थे, मगर नरेंदर मोडी सर्फ अपनी बाजा बजा रहे थे नरेंदर मोडी को कुछ नहीं मालूम था ना तैयारी कर रहे थे, मैंड़ मैं आप एक मिसाल दे रहा हूँ सर मैं आप से इस दबाल पूछ रहे हूँ, एक समूछ पूछ रहे हूँ पहले जाकर खरीदेंगे, पुरा गाउं जाकर खरीदेगा, तो दाम कम मिलेगा, ज्यादा गाया और भैस मिलेगी, और जब दूट की जुरत पड़ीगी तो भीक मांगेंगे, या फिर गाया और भैस को हम ये कहेंगे कि अपना बच्चा पैदा करो, अपनी आउलाद पैदा लगाई, पूरी दुनिया में इसलाम का इतिहास रक्त बात कर रहा है, इसलाम सब्धता और संस्क्रति का संदेश बिल्कुल नहीं है, जो यदि दुनिया में ये समझते हैं कि इसलाम सांती और सब्धता और का परतिक है, और माप की दिएगा, आप कुरान पढ़ ले, इन जाहिनों की पूरी आसब बेता की 1400 साल की कहानी पढ़ ले, तब आपको पता लगएगा कि ये कहां पर खड़े है, पकार साब जवाब दे रहे, और ये जिर्फ बगार साब की आवाज, पकार साब प्लीज जवाब दे, आप को शर्माना चाहिए, आप को शर्माना चाहिए, आप एन का रहे है, और दूसरी बाइसे कहना हो, जो आपाद इसके इस्तिमाल किया इसलाम को बारे में, अबना चेकर आएने में देखना जाकर, बिकुल ऐसे ही दिखते हो, पोल जैसे, बर तमी जिंजान, I don't like this and I don't like beer.